जी दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel yoga with Sonit में। और आज मैं आपके लिए लेकर आया धोती का अभ्यास। धोती योग शास्त्रों में बहुत ही अच्छा षटकर्म के अंतर्गत माना गया इसको, हमारी आंतरिक सफाई के लिए, आंतरिक शुद्धि के लिए, क्योंकि योगासन वगैरह से तो हमारा शरीर स्थिर होता है और बाहर की प्रोग्रेस होती है, लेकिन षटकर्म जो बताया गया है ऋषियों ने वो आंतरिक शुद्धि के लिए बताया है। तो धोती का अभ्यास मैंने आपको बताया बहुत ही सरल तरीके से कैसे कर सकते हैं। उससे पहले आप दंड धोती खाइए। दंड धोती से हमारा पूरा श्वसन तंत्र और गले का पूरा खुल जाएगा, तो उससे आसानी होगी धोती खाने में। तो इसकी जो विधि है, सबसे पहले आपको थोड़ा सा गर्म पानी करना है, उसमें हल्का सा नमक डाल ले और धोती जो कपड़ा है कॉटन का उसको अच्छे से उसमें धो लेना है। फिर धोने के बाद दूसरा उसको पानी को पलटा देना, दूसरा पानी उसमें गर्म रखना और उसमें एक चम्मच घी डाल लेना ताकि धोती मुलायम हो जाए, उसको खाने में आसानी होगी फिर आपको। तो इसको खाइए और किसी योगा इंस्ट्रक्टर की सलाह में ज़रूर खाइए, क्योंकि खुद से नहीं खानी चाहिए ऐसे ही। तो जो मैंने वीडियो में बताया है उसको धीरे धीरे ऐसे खाते जाइए, आप गले से गटकते जाइए अंदर की तरफ, तो आसानी होगी। पूरा आपका श्वसन तंत्र, पूरा जो अंदर के अंग है उनकी सफाई हो जाएगी, पूरा कफ बाहर निकल जाएगा। और जो दंड धोती बताई उससे पूरा पित्त बाहर निकल जाता है आपका। तो इसमें कफ की सफाई के लिए और सर्दियों में बहुत ही लाभकारी है, कोई आपको रोग नहीं होगा। मैं इसको हफ्ते में एक बार करता हूँ, वैसे धोती पंद्रह दिन में एक बार करनी चाहिए नॉर्मल, और उससे पूरी सफाई होती है। आप कभी सर्दी के रोग नहीं होंगे, खांसी, जुकाम, नज़ला, साइनस आदि सभी बीमारियाँ, और पूरा कफ बाहर निकल जाएगा। तो इसको कीजिए और धन्यवाद।
तो दोस्तों इसको दंड धोती को हम सबसे पहले खाएँगे, इससे हमारा जो है गला पूरा साफ हो जाएगा। धोती खाने में आसानी होगी। धोती खाने से, वस्त्र धोती से पहले स्टेप यही है हमारा दंड धोती का। पहले तो ऋषि मुनि बताते हैं कि भाई हल्दी के तने से गले को, गले में डालना चाहिए, लेकिन वो अब संभव नहीं हो पाता मिलना। तो एक कैथेटर है, इसका भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई इतनी हानि नहीं है इसमें भी। अभ्यास के लिए शुरुआत में कर सकते हैं, फिर बाद में इसको न कीजिए। तो इसमें आपको सबसे पहले इसको गले में डालना होगा, जीभ के लास्ट छोर पे, और तत्पश्चात मुंह बंद कर लेना है। अब श्वास ना, नासिका से लेनी और इसको अंदर की तरफ धकेलना है श्वास के साथ में। जैसे जैसे श्वास भरा, फिर यहाँ हमारे गले की जो नाड़ियाँ हैं उनसे अंदर की तरफ खींचना है इसको, जैसे हम खाने को अंदर की तरफ ले जाते हैं उसी प्रकार से। तो ये आमाशय तक जाता है हमारे। वहाँ पर जाने के पश्चात जिन जो अभ्यास कर चुके हैं वो पानी भी निकाल देते हैं इससे, जो हम पानी पीते हैं इसके पहले, वरना ऐसे भी सही है। तो इसका आप अभ्यास कर सकते हैं, इससे और भी आसानी हो जाती है हमारी धोती खाने में, बहुत ही हेल्पफुल है। इसका अभ्यास आप कर लीजिए, उसके बाद फिर धोती खाइए। और इसमें डरने की कोई बात नहीं है, नॉर्मल सी चीज़ें हैं सब, इनका आप अभ्यास करके फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए अब हम धोती का अभ्यास करेंगे। धोती खाएंगे, वस्त्र धोती को।
चलो अब धोती खानी शुरू करते हैं। इसे स्टार्टिंग में थोड़ा सा इसके छोर को मोड़ लेंगे हम। मोड़ने के बाद इसको जीभ के लास्ट भाग में रखेंगे। आगे से थोड़ा सा मोड़ लें और इसको हमने गटकना है, खाना नहीं, मतलब जीभ के पास रखते हुए गले की मसल से इसको अंदर की तरफ खींचना है। जिस प्रकार से हम खाने को भी अंदर की तरफ गटकते हैं, तब जीभ के लास्ट में इसको रखेंगे बिल्कुल। और अब थोड़ा थोड़ा इसको चापते हुए अंदर की तरफ करते हुए जाएंगे और जो मुंह में आपके लार बन रही है उसको उसके साथ में इसको अंदर तक खाएंगे। ऐसे धीरे धीरे ले जाना अंदर। और कहीं पे ज़रूरत पड़े तो थोड़ा पानी भी पी सकते हैं, हल्का सा एक दो घूंट। तो उससे क्या है, जो गले में इकट्ठी हो जाती है,
जो गले में धोती अटक जाती है तो उस पानी से वो अंदर चली जाती है हमारे। तो ऐसे धीरे धीरे इसको खाते जाइए और कोई इसमें घबराने की बात नहीं है। धोती बिल्कुल सही जगह पे ही जाती है अपने, कहीं ऐसा नहीं कुछ लोग सोचते हैं कि भाई कहीं फंस जाएगी ये निकलेगी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये मन में एक धारणा सी बनी हुई है, ये डर को निकालना है। योगियों को तो कम से कम षटक्रम तो आने ही चाहिए। अब अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं योग में या फिर ना भी कर रहे हैं तो ये बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ है, इसको आप सीख सकते हैं। आप मेरे पास ईमेल कर सकते हैं अगर कोई हेल्प चाहिए तो। ये बिल्कुल आसान नहीं है इसको खाना और इससे आंतरिक शुद्धि हो जाएगी हमारी। बहुत ही अच्छा तरीका हमारे योगियों ने, ऋषि मुनियों ने दिया है, तो इसको आप खा सकते हैं। बहुत सिंपल है। अब इसको धीरे धीरे इसको निकालना होता है। खा लिया धोती को पूरा। अगर उल्टी आपको आए तो गले को बंद कर लेना, वहीं पे जालंधर बंद लगा देना है ताकि वो बाहर ना आए। अब इसको धीरे धीरे आराम से निकाल लेंगे। पूरे आपका एक कप को समेट कर ले आते हैं अंदर तक, आंतों से, आपके पूरे इंटरनल ऑर्गन से कफ की पूरी सफाई हो जाएगी। तो इसको आप कर सकते हैं। और मैं फिर कहूँगा कि योगा इंस्ट्रक्टर की सलाह लेकर ही इसको करें तो अच्छा रहेगा।